Hello students, welcome on my channel New Era Maths Classes. आज हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे Syllabus of Calculus कि आपके Calculus में क्या-क्या Syllabus है, कितनी चैप्टर्स में यूनिट बनती हैं, कितने यूनिट हैं और कैसे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, देखिए पहले जो यूनिट है आपके पास, मैंने सारे चैप्टर्स यहाँ पे लिख दिए हैं, जो भी Calculus का ऑल Syllabus 11 चैप्टर है आपके, एंड फर्स्ट सेकंड थर्ड पहले तीन चैप्टर्स की एक यूनिट आएगी, limit, continuity and derivability, successive differentiation, and third is a some general theorems on differentiable functions and expansions. पहले तीन चैप्टर्स की यूनिट बनेगी फर्स्ट, ओके, तीन चैप्टर्स में एक यूनिट एंड एक यूनिट में आपके दो क्वेश्चन आते हैं। जैसे मान लीजिए कि इसमें आप क्वेश्चन कर रहे हो फर्स्ट एंड सेकंड, दो क्वेश्चन हो गए फर्स्ट यूनिट में। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन के दो पार्ट आएंगे ए एंड बी, ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन के दो पार्ट आएंगे ए एंड बी। आपको या तो फर्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है यूनिट फर्स्ट में, this is a unit first, okay, या फिर आपको सेकंड अटेम्प्ट करना है। दोनों में से एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होता है, और या तो आप फर्स्ट के दोनों पार्ट करिए या आप सेकंड क्वेश्चन के दोनों पार्ट करिए। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन करना होता है। और ये सारे के सारे यानी कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस तो चार हो गए, ऑप्शन यहाँ पे देखें हम पार्ट्स में देखेंगे तो number of questions is 4 and, uh, total question दो क्वेश्चन आएंगे, एक के दो पार्ट, सेकंड के भी दो पार्ट। यहाँ से आपके जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये आपको अटेम्प्ट करना पड़ेगा चैप्टर फर्स्ट एंड सेकंड से। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन के जो दोनों पार्ट है ये फर्स्ट और सेकंड में से आते हैं, और सेकंड क्वेश्चन के जो, अ, दोनों पार्ट है ये मोस्टली सेकंड और थर्ड में से। कहने का मतलब ये है कि पहले यूनिट में अगर आपको एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है तो आप इन दोनों चैप्टर्स या तो फर्स्ट सेकंड चैप्टर करिए या फिर सेकंड थर्ड चैप्टर करिए। ठीक है, और मुझे तो खैर Syllabus कंप्लीट करवाना है क्योंकि, अ, किसी बच्चे को ये फर्स्ट चैप्टर इजी लगता है, सेकंड तो सबको करना ही करना पड़ेगा, किसी बच्चे को थर्ड इजी लगता है, इसलिए मैं आपको पूरा Syllabus करवाऊंगी, जिसको जो, अ, सुटेबल लगे उस हिसाब से कर लेना। ठीक है, तो फर्स्ट यूनिट में दो क्वेश्चन, तीन चैप्टर्स में से फर्स्ट क्वेश्चन के दो पार्ट, सेकंड क्वेश्चन के दो पार्ट, समझ गए कैसे पेपर आते हैं। सेकंड यूनिट पे आइए, सेकंड यूनिट में आपके पास आएंगे fourth, fifth and sixth, and second unit हमारी बनेगी unit second, fourth, fifth and sixth, तीन चैप्टर्स, थ्री चैप्टर्स यूनिट सेकंड में आते हैं। ओके, स-, अ, यहाँ पे हमारा एक क्वेश्चन कंप्लीट, यानी कि एक यूनिट का दो क्वेश्चन लगा लीजिए, आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट करना है। ठीक है, यूनिट फर्स्ट हो गया, यूनिट सेकंड, सेकंड में आपके पास ऐसे ही मिलेगा, यूनिट सेकंड में क्वेश्चन फर्स्ट के टू पार्ट और ऐसे ही आपके पास सेकंड क्वेश्चन के टू पार्ट्स, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे एसिम्प्टोट और कर्वेचर में से फर्स्ट क्वेश्चन बना सकते हैं और सेकंड क्वेश्चन फिफ्थ और सिक्स यानी कर्वेचर एंड सिंगुलर पॉइंट से आ जाएगा, ठीक है। तो या तो आप स्टार्टिंग के दो अच्छे से कर लीजिए या फिर लास्ट के टू। ये Syllabus मैं डिस्कस कर रही हूँ ऑल हरियाणा यूनिवर्सिटीज़, ओके। बाकी जो अदर जो आउट ऑफ हरियाणा है वो अपने टॉपिक्स के हिसाब से जाके जो आपके Syllabus में है टॉपिक मैच करके वहाँ से आप chapter wise Syllabus कर सकते हैं। And next unit is third chapter को हम यही लिख लेते हैं क्योंकि नेक्स्ट यूनिट में आ रहा है कर्व ट्रेसिंग, ठीक है। ये आ रहा है आपके पास थर्ड यूनिट में, तो थर्ड यूनिट में आएंगे seventh, eighth and ninth chapter, okay. Third यहाँ से भी आपके पास यूनिट थर्ड हो जाएगी, यूनिट थर्ड, एंड ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, फर्स्ट क्वेश्चन के दो पार्ट, सेकंड के भी ए और बी यानी कि two parts. And last unit is tenth and eleventh, दो chapter, quadrature and volumes and surfaces of solids of revolution. इन दो चैप्टर्स की लास्ट यूनिट बनती है, मीन्स ये यूनिट है फोर्थ, ठीक है। इस तरह से आपकी चार यूनिट्स में डिवाइड है Syllabus of Calculus. एंड यहाँ से भी आपके पास ऐसे ही आते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन के टू पार्ट्स हो जाएंगे एंड सेकंड क्वेश्चन के भी टू पार्ट्स। यहाँ पे दो चैप्टर हैं, इन फर्स्ट टेंथ चैप्टर में से बना दिया जाएगा complete first question and eleventh में से जो है सेकंड। ऐसा भी कर सकते हैं कि कई यूनिवर्सिटीज़ में देखा गया है कि एक, एक क्वेश्चन एक पार्ट यहाँ से उठा लिया जाएगा, जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट टेंथ में से उठा ले एक क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन ले लिया जाए इलेवंथ में से। इसलिए जो दो दो चैप्टर्स की यूनिट है वहाँ पे आप कंप्लीट Syllabus यानी कि दोनों चैप्टर करिए, कंप्लीट यूनिट करिए मतलब। और जैसे कि तीन तीन चैप्टर्स की यूनिट है वहाँ पे आप दो चैप्टर से अपना पेपर कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम मैं Syllabus आपको कंप्लीट करवाऊंगी चैप्टर फर्स्ट से चैप्टर इलेवंथ, ठीक है। अभी हमने सेकंड चैप्टर कंप्लीट कर लिया है सक्सेसिव डिफरेंशिएशन, और फर्स्ट चैप्टर भी करवाएंगे यहाँ पे, और मैं यहाँ पे थर्ड फोर्थ फिफ्थ जितने हैं सारे करवाऊंगे, नहीं ऑप्शनल नहीं है कि हमने फर्स्ट यूनिट में से इसको स्किप कर दिया या फिर फर्स्ट को स्किप कर दिया। तो हम यहाँ पे सारा Syllabus करेंगे और सेकंड चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। और ये अपने देन ये Syllabus ऑल हरियाणा यूनिवर्सिटीज़ का Syllabus है और सभी यूनिवर्सिटी में ऑलमोस्ट इसी तरह से चार यूनिट्स में डिवाइड कर रखा है। ऐसे आपके पास क्वेश्चंस आते हैं एंड एक लास्ट क्वेश्चन होता है शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, वो आपको पूरे चैप्टर्स में से थ्रू ऑल कहीं से भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो उनको आ, उनके लिए जैसे कोई डेफिनेशन हो गया तो वो स्मॉल शॉर्ट क्वेश्चन जिसे हम बोलते हैं वो यहाँ से अटैम्प्ट होते हैं। वो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन होता है जो ये कंपलसरी क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो ये पेपर का जो पूरा शेड्यूल मैंने यहाँ पे बता दिया है। पहले हम Syllabus कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको टेन ईयर या फिर जो है लास्ट जो ईयर्स के एग्ज़ाम है वो मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करवा दूँगी। आपको पूरा आइडिया हो जाएगा कि हमें किस तरह से पेपर अटैम्प्ट करना है और किस तरह से हमें तैयारी करनी है, ठीक है। तो अब आप इसको, कई बच्चों की डिमांड थी कि मैडम Syllabus के बारे में हमें एक बार आ, कौन से आप बुक करवा रहे हैं, क्या क्या आप टॉपिक करवा रहे हैं, क्या क्या चैप्टर करवा रहे हैं। इसलिए सबसे पहले आज मैंने सोचा कि पहले हम Calculus का ही Syllabus डिस्कस करते हैं और फिर हम इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। चलिए आप अपना देखिए कैसे Syllabus है आपका और किस यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं। आप अगर अदर आउट ऑफ हरियाणा है तो आप यहाँ से टॉपिक्स जो मैच कर सकते हैं। एक कमेंट आया था बच्चे का गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी पंजाब से, तो वो उसका भी Syllabus मैंने चेक किया था, अलजेब्रा और Calculus बिल्कुल सेम है, थर्ड पेपर आपका जो वो अलग है। तो इस तरह से आप अपना गूगल पे सर्च करिए, क्योंकि कॉलेजेस तो अभी ओपन है नहीं, तो आप गूगल पे सर्च करके टॉपिक्स मैच कर सकते हैं, वहाँ से पेपर्स मैच कर सकते हैं। चलिए अब मिलते हैं हम लेक्चर में, जहाँ पे हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। एंड आप इनको अच्छे से Calculus के जो टॉपिक्स को तैयार कीजिए। And thank you for watching my video. Bye.